तेजर रफ्तार का कहड थामने का नाम नहीं ले रहा है। आसकदर थाना की कच्छी पकी चौक पर एक तेजर रफ्तार ट्रक ने स्कूटी सवार महिला सिक्छा को कुछल दिया। उनकी मौके पर ही मौत हो गई। गटना के बाद भाग रहे ट्रक को अस्थानी लोगों ने ख चान मजहुलिया के हार्डवेर वेफसाई मौहमद इजास की पतनी रिजवाना खातुन के रूप में हुई है। फिलाल आवागमन बाधित है। आक्रोशित को सांध करानी की पुलिस परियास कर रही है। रिजवाना के पती ने बताया कि वह मूल रूप से रामपूर कोश बताया कि वह स्कूटी से कच्चे पकी चौक होकर जा रही थी। उन्होंने हेलमेट भी पहन रखा था। तब ही पीछे से 13 अफ़तार ट्रक ने उसे कुछल दिया। मौके पर ही उसकी मौत हो गई। असानी लोगों का आरोप है कि ARB के जवान सिर्फ ड्यूटी के नाम पर खाना पुड़ती करते हैं। खासकर महिला सिपाही तो दिन भर मॉबाइल में वैस्त रहती हैं। हमेशा चौक पर जाम लगा रहता है लेकिन इन लोगों को कोई फरक नहीं पड़ता। सदर थानेदार सतेंदर मिश्रा मौके पर पहुँचकर लोगों को शान्त कराने में इसकुल में तो शेंदर मोध कर रहती हैं। जिठानी परकंड में हैं। फरक्री स्कुल में करते हैं। तरक वाला चाहिं प्लेस कुछ भी नहीं कर सके हैं करती हैं पूर्दू स्कूल में टीचर थी निर्पूर स्कूल में जवाना खातून नाम है पतिक नाम मुहमद एजाज हमद है रामपुर काशी कि रहने वाजित थी और दुरुभाग बस ट्रक से दक्का जगी और उनका देथ हो गया है क्या आगे कारवाई कर रहे हैं और जिस ट्रक से घटना घटी है उस पर फेयार उड़ा है उनके द्राइबर पर ट्रक सीच हो गई है द्राइबर नहीं पकड़ा गया लेकिन द्राइबर पकड़ाई जाएगा कि लोग का रिमांड नहीं डिमांड की बात नहीं है त्रक रिवांस होता है देखिए अब किसी का कोई आदमी बुजड़ जाए थ्रा दुख तो होता ही है अब उसके लिए मन दिया जो है हम लोग उसको धंग से